नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पोखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत और अपना अगला वीडियो मैं लेकर आ चुका हूं। और इस वीडियो में 29th of October से लेके 3rd November 2022 तक के जो इंपॉर्टेंट current affairs हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसका एनालिसिस अपन कर लेने वाले हैं। ठीक है, तो बिना टाइम को वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं अपने खाली स्लाइड पर। ठीक है भाई, अब खाली स्लाइड में क्या हो गया तो साहित्यकार, अब देखते जाइएगा। तो बेसिकली हुआ क्या, एक दिन एक लोचा हो गया। एक दिन क्या हो गया, लोचा। और लोचा हुआ ना तो हमारा प्यारा एक, देखो ज़्यादा ही लोचा हो गया, प्राचीन शहर है, क्या नाम है उसका, बिलासपुर। वहां मेरे एक जाना पड़ गया। तो एक दिन लोचा हो गया और जो प्यारा प्राचीन शहर है, नगर है बिलासपुर, वहां मेरा जाना हुआ। हुआ तो सबसे पहले मैं वहां गया तो एक ठो हार खरीदा। क्या खरीदा? हार खरीदा भाई। उसके बाद जब मैं वहां पहुंचा ना तो मेरे को दो नई कंट्रीज के बारे में पता चला, नए देशों के बारे में। एक देश क्या है, ग्रीस, और दूसरा जो देश है वो क्या है, फ्रांस। तो एक दिन लोचा हो गया। मैं जब लोचा हुआ तो जो हमारा प्राचीन प्यारा सा एक नगर है बिलासपुर, वहाँ गया। जाके क्या किया, हार खरीदा। और मेरे को दो देशों के बारे में पता चला, एक है ग्रीस और एक है क्या, फ्रांस। ठीक है भाई, सबसे पहले ध्यान रखना जो प्यारा है इससे साहित्यकार हैं प्यारे लाल गुप्त। कौन है साहित्यकार? प्यारे लाल गुप्त। क्लियर है ये? ठीक है भाई। प्राचीन से उनकी रचना प्राचीन छत्तीसगढ़, बिलासपुर से उनकी रचना है बिलासपुर का वैभव। अगली रचना हार से पुष्पहार। कौन सी रचना है हार से? पुष्पहार। ठीक है भाई। अगली रचना एक है क्या, एक दिन। अगली रचना लोचा से याद रखना, पंडित लोचन प्रसाद, ये तो हाँ आ गया, पांडे जो है ना उनकी जीवनी, बायोग्राफी, पंडित लोचन प्रसाद पांडे की जीवनी बायोग्राफी। ग्रीस, तो याद रखना ग्रीस से है ग्रीस सब उटपुटांग हुआ थे का सुधार, और फ्रांस से है फ्रांस राज्य क्रांति का इतिहास। क्लियर है ये? तो मैंने क्या बताया, एक दिन एक लोचा हुआ, और जब लोचा हुआ तो मुझे क्या किया या मैंने क्या किया या मुझे क्या करना पड़ा, तो एक प्यारा प्राचीन शहर है, नगर है बिलासपुर, वहाँ जाना पड़ा। वहाँ जाकर मैं एक ठो हार खरीदा और दो देश के बारे में पता चला, एक है ग्रीस, दूसरा क्या है फ्रांस। ठीक है भाई, तो प्यारा से क्या है, तो प्यारा से साहित्यकार हैं प्यारेलाल जी गुप्त। पहली रचना प्राचीन से है, प्राचीन छत्तीसगढ़। क्लियर है। दूसरी रचना है बिलासपुर, तो बिलासपुर वैभव या बिलासपुर का वैभव बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद तीसरी हार से क्या है, तो है पुष्पहार। उसके बाद अगली रचना है एक दिन, और उसके बाद जो रचना है लोचा से पंडित लोचन प्रसाद पांडे की जीवनी। ठीक है। उसके बाद ग्रीस से क्या है, तो है ग्रीस का सुधार, और फ्रांस से क्या है, फ्रांस राज्य क्रांति का इतिहास। I hope इतना चीज जो है आप लोग समझ गए होंगे। अब क्या करते हैं, तो सबसे पहले अपन लास्ट जो वीडियो है उसमें से क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो लास्ट वीडियो, राष्ट्रीय प्रभाकर केलकर पुरस्कार छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के किस महिला जैविक कृषक को प्राप्त हुआ था? सही आंसर डी, श्रीमती उर्मिला सिदार। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है भाई, तो छत्तीसगढ़ विधानसभा के उपाध्यक्ष स्वर्गीय श्री मोहन सिंह मंडावी किस विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित हुए थे? ठीक है, तो उनकी इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है लोकसभा सॉरी विधानसभा की कौन सी थी? भानु प्रतापपुर। ठीक है भाई। इसके बाद मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल द्वारा नवगठित 10 राजस्व अनुविभाग और दस, अ, सॉरी 25 जो तहसील है उनका उद्घाटन कब हुआ? तो 17 अक्टूबर 2022 को हुआ उद्घाटन। और जो लास्ट क्वेश्चन था, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की तरफ से राज्य सरकार के जो सलाहकार हैं गौरव द्विवेदी जी, उन्होंने किस सुप्रसिद्ध अभिनेता को Raipur आने का न्योता, न्योता दिया था? तो वो है कौन? श्री अमिताभ बच्चन। ठीक है, तो क्वेश्चंस के बाद अब आ जाते हैं सीधा इस बार या इस वीक के इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर। ठीक है भाई, तो पहला क्या है, एक बुक है माटी के मितान, उसका विमोचन हुआ है। इस बुक को क्या किया गया है? रिलीज किया गया है। कौन किए हैं? तो मुख्यमंत्री जी, सीएम भूपेश बघेल जी, मुख्यमंत्री जी क्या किए हैं? बुक को रिलीज किए हैं। बुक का नाम क्या है? माटी के मितान। अब बुक के लेखक कौन है? तो लेखक हैं महेंद्र कोचर जी और विजय चोपड़ा।
एम के वी सी करके याद रख लेना, महेंद्र कोचर, विजय चोपड़ा। बुक का नाम क्या है? माटी के मितान। अब इस बुक को पब्लिश कौन किया है, प्रकाशित कौन किया है? तो इसको करने वाले हैं जैन संवेदना ट्रस्ट। तो पब्लिशर है जैन संवेदना ट्रस्ट, राइटर है महेंद्र कोचर और विजय चोपड़ा। बुक का नाम क्या है? तो बुक का नाम है माटी के मितान। क्लियर हो गया ये, ठीक है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंस की बात करें तो एमसीक्यू के तौर पर यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माटी के मितान ये जो बुक है इसका विमोचन किसने किया, तो आंसर क्या आना चाहिए? भूपेश बघेल जी। ये पहला क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन हो सकता है इसके लेखक कौन है, तो महेंद्र कोचर और विजय चोपड़ा, इसको आपको आंसर में लेना होगा। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं टोकन तुहर हाथ। अब आप सभी को पता है <coughs> कि इस वर्ष 1 नवंबर ये जो डेट है इस पे धान की खरीदी छत्तीसगढ़ में स्टार्ट हो चुकी है। क्लियर है। अब धान की खरीदी होती कैसे थी, तो समिति या खरीदी का जो उपार्जन केंद्र जिसे हम कहते हैं प्रोक्योरमेंट सेंटर्स, इन सेंटर्स पर जाकर किसानों को धान को बेचना होता है। लेकिन एक साथ जब सब किसान चले जाएंगे तो अव्यवस्था फैल जाएगी, इसलिए सरकार क्या करती थी, सरकार इनके लिए एक ठो टोकन सिस्टम या टोकन की व्यवस्था बनाकर रखी हुई थी। तो सामान्य रूप से हर साल ऐसा होता था, जिसको जिसको धान बेचना है, जो रजिस्टर्ड किसान है वो रजिस्टर्ड किसान क्या करेगा, ऐसी समिति या उपार्जन केंद्र में जाएगा और वहां जाकर क्या करेगा, टोकन को लेगा और जिस दिन का टोकन मिला है उस दिन टोकन को लेके और साथ में क्या है अपने धान को लेकर चला जाएगा और क्या करेगा, अपने धान को बेच देगा। इस प्रकार की व्यवस्था पहले भी थी, अभी भी है। बट इस साल क्या किया गया, तो एक्चुअली एनआईसी ने एक ठो एंड्रॉयड ऐप जो है उसको लॉन्च कर दिया। क्लियर है ये। इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, टोकन तुहर हाथ। अब इस एप्लीकेशन का उद्देश्य क्या है, क्या ऑब्जेक्टिव है, तो ये जो पूरा का पूरा टोकन जारी करने का प्रक्रिया है या सिस्टम है, इसको क्या करना, एकदम इजी या सरल कर देना। तो कैसे इजी सरल कर देंगे भाई, तो एक ठो एप्लीकेशन बना दिए हैं एंड्रॉइड का, और इस एप्लीकेशन के माध्यम से किसान क्या है, अपने घर में बैठे बैठे ऑनलाइन टोकन ले सकते हैं। तो पहले टोकन के लिए जाना पड़ता था, अब क्या करेंगे, तो घर में बैठे बैठे ऑनलाइन टोकन को ले सकेंगे। क्लियर है ये। इसका मतलब क्या हुआ, तो जो समिति है या उप-, उपार्जन केंद्र है, प्रोक्योरमेंट सेंटर है, वहां जाने की आवश्यकता नहीं। तो जो असुविधा होती, इनकन्वीनियंस होता, वो असुविधा खत्म हो गई। अब आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है, घर में बैठे बैठे आराम से सोफा में बैठ के क्या करिए, तो टोकन को कटवा लीजिए। अब ये जो टोकन है कब तक का मिल सकेगा, तो आगामी 7 दिवस, मतलब 1 तारीख को अगर आप देख रहे हो तो आगे सात दिन का टोकन आपको या सात दिन के अंदर का टोकन जो है आपको क्या है मिल सकेगा। तो पूरा का पूरा टोकन सिस्टम जो है उसको इजी बना दिया गया। कैसे? एक तो ऑनलाइन ऑप्शन को लाके। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी किसान हैं जो कि उतने टेक सेवी नहीं है। टेक सेवी होने का मतलब क्या है कि उन लोग को उतना ज़्यादा मोबाइल वोबाइल चलाना नहीं आता, हो सकता है किसी के पास एंड्रॉयड मोबाइल ना हो, तो उन लोग के लिए क्या है, पहले के भांति ऑफलाइन टोकन जो है वो भी जारी किए जाएंगे। तो ऐसे लोग जिन लोग थोड़ा फेमिलियर नहीं है एंड्रॉयड से, नहीं चला सकते, वो लोग जाके ऑफलाइन भी टोकन ले सकते हैं। और ऐसे लोग जो लोग बहुत ज़्यादा फेमिलियर हैं वो लोग घर में बैठे-बैठे आराम से क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन टोकन ले सकते हैं। अब ये न्यूज़ तो आपको क्या हो गया होगा, एकदम से क्लियर हो गया होगा। ठीक है भाई, अब देख लेते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले ये जो टोकन तुम्हार हाथ, ये पूछ लेगा ये एप्लीकेशन किससे संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है इसका टोटल जो, अ, एप्लीकेशन का जो ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य है, तो किसानों के लिए है ये। और क्या करना है, किसानों को जो टोकन जारी करने की प्रक्रिया है या सिस्टम है उसको इजी या सरल बनाना है। क्लियर है? तो किसानों से संबंधित है। बहुत डिटेल में पूछना होगा तो पूछेगा कि ये एप्लीकेशन कौन बनाया है, तो याद रखना एनआईसी बनाई है इसको। तो ये तो हो गया क्या एमसीक्यू के फॉर्म में। अगर मेंस के फॉर्म में देखोगे ना, तो अगर कोई ऐसा ऐसे आ जाए जिसमें आपको क्या लिखना है, कृषि के क्षेत्र में कुछ इनोवेशन को लिखना है, तो आप ये भी बता सकते हो कि राज्य सरकार अब क्या कर रही है, धान की खरीदी को और इजी बनाने के लिए टोकन सिस्टम जो है इस एप्लीकेशन के माध्यम से उसे ऑनलाइन कर दी है करके। क्लियर है? तो ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली ऐसे में पूछ देगा। ठीक है, एक ठो मैं कमेंट पढ़ा तो भाई साहब जो हैं वो ऐसा समझ रहे हैं कि हर चीज़ ऐसे में आएगा। अरे महाराज ऐसा नहीं होता, हर चीज़ ऐसे में नहीं आएगा, लेकिन अगर ऐसे किसी भी संबंध में आया तो दिमाग में पॉइंट कहाँ से आएगा? तो पॉइंट यहाँ से आएगा कि अगर टोकन तुम्हार हाथ अच्छे से आपको याद है तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड अगर कोई ऐसे आता है ऐसा जिसमें आपको लिखना पड़े कि इस क्षेत्र में सरकार क्या नया कर रही है, तो उसमें उस ऐसे में इस पॉइंट को यूज कर सकते हो। तो भैया आप लोग वीडियो देखते हो, बहुत अच्छा बात है, लेकिन थोड़ा अक्कल भी लगाना है, बेअक्कल जैसा हरकत नहीं करना है। समझ में आया? चलिए अब धान खरीदी के हम लोग बात कर ही रहे थे और ये आ गया। तो छत्तीसगढ़ में धान खरीदी जो है ये स्टार्ट हो गई है। कब से है? तो 1 नवंबर 2022 से लेके 31 जनवरी 2023 तक फिलहाल अभी इसका विंडो चालू है, किसका? धान खरीदी का। ठीक है भाई, तो हमारे यहाँ पर फूड एंड सप्लाईज डिपार्टमेंट जो है या इस मंत्रालय के जो मिनिस्टर हैं खाद्य मंत्री जी श्री अमरजीत भगत, उन्होंने इसकी शुरुआत की। तो Raipur जिला में एक ठो नया तहसील बना है मंदिर हसौद, और इसी मंदिर हसौद में जो सहकारी समिति है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, वहाँ माँ अन्नपूर्णा जो है उनकी आराधना करने के बाद धान खरीदी जो है वो शुभारंभ हो गया। सरकार का लगभग अनुमान है कि इस साल 110 लाख मीट्रिक टन जो है वो क्या किया जाएगा, धान को खरीदा जाएगा या उसका प्रोक्योरमेंट होगा। अब जो किसान हैं, कितने लाख किसानों ने इंटीग्रेटेड किसान पोर्टल या एक एकीकृत किसान पोर्टल में पंजीयन किया, रजिस्ट्रेशन किया है, वो है 25.72 लाख, 25.72 लाख फार्मर्स ने रजिस्ट्रेशन किया है। पिछले साल कितना था? 24.86 लाख इतने किसानों ने क्या किया था, रजिस्ट्रेशन किया था। धान खरीदी के केंद्र कितने हैं भाई? तो पिछले साल 2484 थे, इस बार कितना है 2497। इसमें से क्वेश्चन एमसीक्यू के फॉर्म में आ जाता है। सामान्य रूप से अभी जस्ट पिछले ही साल का जो प्री हुआ था उसमें पूछा था कि ये जो धान खरीदी है सबसे ज़्यादा कौन से डिस्ट्रिक्ट में और सबसे कम कौन से डिस्ट्रिक्ट में हुई है करके। तो जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो डेटा हमारे पास आ जाएगा, तो मैं बता दूंगा आप लोग को। <coughs> क्लियर है? ठीक है भाई। अब इस साल अगर बात करें तो खरीफ 2022 के लिए एमएसपी जो है वो धान का 2040 रुपये प्रति क्विंटल है और धान पतले ग्रेड का, ए ग्रेड का है तो 2060 रुपीज़, 2060 रुपये प्रति क्विंटल का है। तो ध्यान रखना एमएसपी 2040 रुपये प्रति क्विंटल है इस बार। किसका? सामान्य ग्रेड का ध्यान है और पतला है या ए ग्रेड का है तो 2060 रुपीस प्रति क्विंटल के दर से खरीदी की जाएगी। अब मेरे को पता है एक ठो कंफ्यूजन आप लोग के दिमाग में आया होगा। सबसे पहले एक ठो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताओ, पिछले साल ये आप लोग को ऑलरेडी मैं दो दो वीडियो में दो दो बार बता चुका हूँ, फिर से नहीं बताऊंगा। लास्ट ईयर जो पैडी प्रोक्योरमेंट है, धान उपार्जन, मैं बताया हूँ मैक्सिमम कौन से जिला में हुआ है और मिनिमम कौन से जिला में हुआ है। ठीक है, आप लोग कमेंट करो। अगर कमेंट सही आ गया तो ठीक है, नहीं आएगा तो अगले वीडियो में बता दूंगा मैं। ठीक है। अच्छा, अब कुछ लोग के दिमाग में आ रहा होगा सर हमारे यहाँ तो सरकार ढाई हज़ार रुपये में धान खरीदती है। तो समझना इसका स्टोरी क्या है। एमएसपी कितना है सामान्य ग्रेड के धान का? 2040 रुपये। ठीक है, अब धान लगाओगे तो सरकार आपको 9000 रुपये प्रति क्विंटल क्या करेगी, इनपुट सब्सिडी देगी। ठीक बात है। अब ये जो इनपुट सब्सिडी है ये प्रति एकड़ है। अब पर एकड़ में सरकार कितना धान खरीदती है? 15 क्विंटल। तो 9000 को अगर 15 से डिवाइड कर दोगे तो आएगा कितना, 600 रुपये। तो जब 15 क्विंटल का आपको इनपुट सब्सिडी 9000 मिल रहा है तो एक क्विंटल का इनपुट सब्सिडी कितना मिला आपको, 600 रुपये। समझ में आया? तो एमएसपी कितना है 2040 और इनपुट सब्सिडी कितना है 600, ये इनपुट सब्सिडी हो गया और ये हो गया एमएसपी। तो राज्य सरकार जो है आपको इतना रुपए देती है धान का, कितना, 2640 रुपये। तो जब धान बेचोगे तो पहले सीधा 2040 रुपये के हिसाब से जितना धान बेचे उसका पैसा मिल जाएगा और इनपुट सब्सिडी जो है ये आपको 4 किस्त में मिलती है। अब राज्य सरकार जिस 2640 रुपये में क्या करती है, धान का उपार्जन करती है या खरीदती है, इसे कहते हैं प्रोक्योरमेंट प्राइस या खरीदी मूल्य। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये राज्य सरकार का प्रोक्योरमेंट प्राइस है, खरीदी मूल्य है 2640 रुपये। इसको एमएसपी मत समझना, एमएसपी वही है जो कि केंद्र सरकार द्वारा घोषित है। खरीफ 2022 के लिए एमएसपी है 2040 रुपये सामान्य ग्रेड के ध्यान धान का। अब इस 2040 में इनपुट सब्सिडी 600 रुपये प्रति क्विंटल जुड़ जाता है, तो 2640 रुपये जो राज्य सरकार हमको दे रही है वो असल में एमएसपी नहीं है, वो क्या है, आपका प्रोक्योरमेंट प्राइस है या खरीदी मूल्य है। क्लियर है? तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखना। अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या पूछा जा सकता है, तो सबसे पहले इस साल जो धान उपार्जन केंद्र हैं, पैडी प्रोक्योरमेंट सेंटर्स, उनकी संख्या को आपको ध्यान में रखना है, एमएसपी ध्यान में रखना है 2040 रुपये और 2060 रुपये। ये सीधा-सीधा आपको क्या कर सकता है, एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जा सकता है। फिर आपको पूछा जा सकता है कि धान खरीदी कब से कब तक, तो फर्स्ट ऑफ नवंबर 2022 से लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 तक। शुरुआत कहाँ से हुई ये पूछा जा सकता है, तो शुरुआत हुई है मंदिर हसौद से। और जब डेटा आ जाएगा तो मैक्सिमम और मिनिमम कहाँ कहाँ पे हुआ है, इसको आप लोग क्या करना, अपडेट कर लेना। क्लियर है ये? ठीक है भाई, चलिए अब अपन नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, तो आयोग, निगम, मंडल, बोर्ड और प्राधिकरणों में क्या हुई है, पदोपनियुक्तियाँ हुई हैं। तो सबसे पहले अनुसूचित जाति आयोग जो है उसके अध्यक्ष बने हैं श्री के पी खांडे। उसके बाद छत्तीसगढ़ राज्य जीव जंतु कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष श्री विद्याभूषण शुक्ला जी, बलौदाबाजार भाटापारा। उसके बाद छत्तीसगढ़ राज्य दिव्यांगजन सलाहकार बोर्ड जो है उसके श्री मोहन लालवानी, कहाँ के हैं, धमतरी के। उसके बाद छत्तीसगढ़ लौह शिल्पकार बोर्ड जो है श्री लोचन विश्वकर्मा दुर्ग के। उसके बाद छत्तीसगढ़ चर्म शिल्पकार जो बोर्ड है उसके अध्यक्ष बने हैं तरुण बिजौर दुर्ग के। उसके बाद छत्तीसगढ़ केश शिल्प बोर्ड जो है उसकी अध्यक्षता मिली है किनको, तो नंद कुमार सेन दुर्ग। उसके बाद फिर छत्तीसगढ़ रजक कल्याण बोर्ड, इसके अध्यक्ष लोकेश कन्नौजे, बलौदाबाजार भाटापारा।
उसके बाद सिरपुर विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण जो है उसकी अध्यक्षता श्री सतीश जग्गी Raipur. उसके बाद उर्दू अकादमी बोर्ड जो है उसकी अध्यक्षता श्री इद्रिश गांधी Raipur. सिंधी अकादमी बोर्ड इसकी अध्यक्षता श्री राम गिडलानी Raipur के। मदरसा बोर्ड जो है इसकी अध्यक्षता श्री अल्ताफ अहमद Durg. और छत्तीसगढ़ संस्कृत विद्या मंडल इसकी अध्यक्षता मिली है डॉक्टर सुरेश कुमार शर्मा, कहाँ के? Raipur के। क्लियर है? तो इसमें समझाने जैसा कुछ विशेष है नहीं, ये सीधा सीधा आपको एमसीक्यू के फॉर्म में नियुक्तियों को पूछेगा, तो आप लोग क्या करिएगा, एमसीक्यू के फॉर्म में इन नियुक्तियों को देख लीजिएगा। इसके अलावा राज्य अलंकरण पुरस्कार भी वितरित किए गए हैं। तो अलंकरण जो है ना उसका पीडीएफ आप लोग को मैं अवेलेबल करा दूंगा, उसको आप लोग देख लीजिएगा और उसको आप लोग रट लीजिएगा। ठीक है, मैं जितना शॉर्ट्स बनाता हूँ ना, उन शॉर्ट्स में बीच बीच में एक एक दो दो अलंकरण जो है उसको मैं क्या करूँगा, डाल दूंगा। ठीक है, और उनको याद करने का एक आध कोड बता दूंगा ताकि इजीली आप लोग क्या करो, उसको याद कर सको। चलिए हम नेक्स्ट, वरिष्ठ पत्रकार श्री रमेश नैयर, इनका क्या हो गया है, निधन हो गया है। छत्तीसगढ़ राज्य हिंदी ग्रंथ अकादमी, जिसकी बुक को हम लोग मानक मानते हैं अपने सब्जेक्ट छत्तीसगढ़ के लिए, इसके ये पूर्व अध्यक्ष थे। ठीक है, इसके अलावा कुछ बहुत इंपॉर्टेंट जो न्यूज़पेपर्स हैं उनके ये क्या रह चुके हैं या रह चुके थे कह लो, संपादक, एडिटर, क्या क्या नाम है, संडे ऑब्जर्वर, ट्रिब्यून, ऐसे <coughs> न्यूज़पेपर्स के क्या रह चुके हैं संपादक। इसके अलावा बहुत सारी अंग्रेज़ी, उर्दू, पंजाबी, इसकी लगभग सात पुस्तकों का ये हिंदी में क्या कर चुके हैं, अनुवाद भी किए थे अपने जीवन काल में। तो रमेश नैयर जी का हो चुका है निधन। क्लियर है ये? तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें ना तो सीधा पूछेगा श्री रमेश नैयर जी हैं, इनका संबंध किससे है, तो ध्यान रखिएगा पत्रकारिता से। ठीक, चलिए भाई नेक्स्ट देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ महतारी की ग्यारह फुट ऊंची कांस्य की प्रतिमा जो है उसका अनावरण किया गया। कांस्य मतलब क्या हो गया, ब्रॉन्ज। ठीक है, कौन किए हैं? भूपेश बघेल जी। कहाँ पर? तो कलेक्ट्रेट चौक। तो कलेक्ट्रेट चौक है Raipur में, वहाँ पर city mart smart city limited, ठीक है, सिटी मार्ट बोल रहा हूँ, स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा क्या किया गया है, तो छत्तीसगढ़ महतारी की एक प्रतिमा बनाई गई है। ठीक है, तो Raipur स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा नवनिर्मित छत्तीसगढ़ महतारी की जो प्रतिमा है उसका क्या किया गया है, अनावरण। ठीक है, अनवील किया गया है उसे। अब ये जो प्रतिमा है ये कितनी है, ग्यारह फुट ऊंची है, लगभग बारह सौ किलो क्या है इसका वजन है। किससे बनी है, ब्रॉन्ज से, कांस्य से। इसको बनाए कौन है, तो J M Nelson, John Martin Nelson, क्या मिला है इनको? पद्मश्री, याद होना चाहिए आपको, 2008 में मिला था। क्लियर है? बहुत ज़्यादा फेमस मूर्तिकार हैं, कहाँ रहते हैं? तो भिलाई में। तो 2008 में क्या मिला था इनको? पद्मश्री मिला था। ठीक है, भिलाई निवासी हैं, बहुत फेमस मूर्तिकार हैं, क्या नाम है? J M Nelson, John Martin Nelson. इन्होंने इस प्रतिमा को बनाया है, 11 फुट ऊंची है, किससे बनी है? ब्रॉन्ज से। कौन अनावरण किए हैं? तो भूपेश बघेल जी। कहाँ पर किए हैं? तो कलेक्ट्रेट चौक Raipur में। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ महतारी हमारे राज्य की अस्मिता, सम्मान, स्वाभिमान इनका क्या है? प्रतीक है। क्लियर है? और छत्तीसगढ़ की माटी की परंपरा और लोक संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए, जो स्थानीय संस्कृति है, हमारा लोकल कल्चर है, उसको प्रमोट करने के लिए क्या किया गया है? इस प्रतिमा को, इस स्टैचू को स्थापित किया गया है। क्लियर है? ठीक है भाई, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो एमसीक्यूज के लिए ये ये जो स्लाइड है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। पूछेगा ये प्रतिमा अनवेल या अनावरण कौन किया? भूपेश बघेल जी। कहाँ पर? कलेक्ट्रेट चौक Raipur. कौन बनाने वाले हैं पूछेगा तो याद रखिएगा जॉन मार्टिन नेल्सन। ये पूछ सकता है इनको पद्मश्री कब मिला? तो 2008 में। तो ये 3 से 4 क्वेश्चन जो है वो इस स्लाइड से बन सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं अपने लास्ट न्यूज़ पर अपन। तो राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव जो है उसका समापन हो चुका है, पुरस्कार वितरण किया गया। अब बेसिकली इस बार कैटेगरीज कैसे थे, तो एक कैटेगरी थी फसल कटाई की और दूसरी कैटेगरी क्या थी, विवाह संस्कार एवं अन्य। दो कैटेगरी, फसल कटाई, दूसरा क्या था विवाह संस्कार एवं अन्य। तो फसल कटाई का जो श्रेणी था उसमें फर्स्ट प्राइज अपने राज्य छत्तीसगढ़ का जो कर्मा डांस है, कर्मा नृत्य, उसको मिला। ठीक है, सेकंड प्राइज किसको मिला है, उड़ीसा, ढेंगसा नृत्य। तीसरा मिला है हिमाचल प्रदेश के गद्दी नृत्य को। तो प्रथम छत्तीसगढ़ कर्मा, द्वितीय उड़ीसा ढेंगसा, तृतीय क्या है हिमाचल प्रदेश का गद्दी। उसके बाद विवाह संस्कार की श्रेणी में बात करें तो फर्स्ट प्राइज सिक्किम का तमांग सेलो डांस, सेकंड क्या है उड़ीसा को, थर्ड क्या है झारखंड। विशेष ज्यूरी सांत्वना सम्मान <coughs> असम और गुजरात जो है इसको मिला है। क्लियर है? एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर अपन बात करें तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान रखना है रैंकिंग। पूछेगा फसल कटाई श्रेणी में फर्स्ट किसको मिला है छत्तीसगढ़, दूसरा पूछ सकता है विवाह संस्कार या अन्य श्रेणी में फर्स्ट किसको मिला है तो Sikkim Tamang Selo. At least first first याद रख लेना और पूरा टॉप 3 याद रख लोगे तो बहुत बढ़िया। अब ऐसा हो ही नहीं सकता छत्तीसगढ़ का कर्मा डांस आए और अपन इस डांस को क्या ना करें, डिस्कस ना करें। तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है छत्तीसगढ़ में चाहे आप वनवासियों की बात करें, चाहे आप ग्रामीणों की बात करें जो ग्रामीण संस्कृति में निवास करते हैं, तो ग्रामीण संस्कृति में क्या है, कृषि प्रधान संस्कृति है, और वनवासी जो हैं वो तो वन में रहते हैं तो वो तो श्रम प्रधान काम करते ही हैं। तो बेसिकली चाहे वनवासियों की बात की जाए, चाहे छत्तीसगढ़ में ग्रामीणों की बात की जाए, सबका जीवन जो है उसके पीछे जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है या उनकी संस्कृति क्या है, तो श्रम प्रधान संस्कृति है। तो ये जो कर्मा नृत्य है असल में क्या है, तो जो कर्म के देवता हैं उनकी पूजा का नृत्य है। तो कर्म के देवता की पूजा का नृत्य है ये हमारा कर्मा नृत्य। क्यों भाई? क्योंकि छत्तीसगढ़ की संस्कृति, चाहे वनवासी या जनजातियों की बात करें, चाहे ग्रामीण की कृषि संस्कृति की बात करें, सब जो है कर्म प्रधान है। सब में कर्म करना पड़ता है तभी फल मिलता है। तो इसलिए कर्म के देवता की पूजा का पर्व है या नृत्य है क्या, अपना कर्मा नृत्य। अब ये जो नृत्य है इसको कौन-कौन करता है, तो महिला भी करते हैं, साथ में पुरुष भी कर लेते हैं। कौन सी जनजाति, तो याद रखना अलग से जी ओ बी बी, जी से गोंड, ऊ से उरांव, बी से बैगा और बी से बिंझवार। जी ओ बी बी, गोंड, उरांव, बैगा, बिंझवार, ये जनजातियां क्या करती हैं, तो कर्मा नृत्य प्रमुख रूप से करती हैं। क्लियर है ये। अब इसमें एक जनजाति ध्यान रखना बैगा, तो बैगा लोग जो कर्मा करते हैं उसको क्या बोलते हैं, बैगानी कर्मा। तो हर वर्ष लगभग विजयदशमी का जो समय होता है, दशहरा, उस समय से लेके अगले वर्ष का जब तक वर्षा ऋतु स्टार्ट ना हो जाए तब तक इस नृत्य को किया जाता है। तो दशहरा या विजयदशमी से लेके अगले साल का वर्षा ऋतु जब तक स्टार्ट ना हो जाए तब तक इस नृत्य को किया जाता है। और ध्यान आपको ये रखना है कि ये जो कर्मा नृत्य है इसके चार प्रकार होते हैं। क्या-क्या है, तो है कर्मा खरी, कर्मा खय, उसके बाद कर्मा लहकी और फिर है कलमा झूलनी। तो कर्मा का प्रकार क्या-क्या है, कर्मा खरी, कर्मा खय, कर्मा लहकी और कर्मा झुलनी। तो इतनी चीज़ें आपको कर्मा डांस या कर्मा नृत्य के बारे में क्या है पता होनी चाहिए। चलिए, तो इस वीडियो को एंड करने से पहले क्या करते हैं, तो कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं। इन क्वेश्चंस को आपको कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताना है। तो हाल ही में छत्तीसगढ़ में केश शिल्प बोर्ड के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं भाई? ठीक है। अगला क्या है, छत्तीसगढ़ सरकार ने जो टोकन तुहर हाथ ऐप है वो किस वर्ग के लिए विकसित किया है? अगला क्या क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इस वर्ष कितने लाख मीट्रिक टन धान उपार्जन का लक्ष्य रखा गया है? और राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में फसल कटाई श्रेणी में किस राज्य को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? चलिए, तो इसी के साथ ये जो वीडियो है इसको अपन एंड करते हैं। ठीक है, आप सभी क्या करना है, जितने क्वेश्चंस हैं इन सबको कमेंट बॉक्स पे आपको क्या करना है, कमेंट करके बताना है। चलिए, तो मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.